Hello and welcome back to the channel. तो आज हम 29 जनवरी की मेंस का जो पेपर था 2023 उसकी Morning shift के memory based questions mathematics subject के डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास क्लास ट्वेल्थ से आया है, है ना, और फंक्शंस चैप्टर का क्वेश्चन है जिसमें हमें डायरेक्टली बताना है कि कि फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। तो इसके लिए हम एफ डैश एक्स का यूज करते हैं। एफ डैश एक्स से हम इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो you by we का डिफ्रेंशिएशन जैसे करते हैं वैसे ही करना है। तो हम इसको लिखेंगे you dash, है ना, न्यूमरेटर का डिफ्रेंशिएशन, इनटू में हमारे पास आ जाएगा v और माइनस में आ जाएगा हमारे पास u और इनटू में हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा v डैश। डिनोमिनेटर में जब हम इस तरह से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो नीचे v स्क्वायर आ जाएगा। डिनोमिनेटर से मतलब नहीं क्योंकि ये होल स्क्वायर ऑलरेडी पॉजिटिव है, हमें सिर्फ एफ डैश का साइन देखना है। अगर एफ डैश हमेशा पॉजिटिव है या हमेशा नेगेटिव है तो वो वन वन होगा। अगर कहीं पॉजिटिव कहीं नेगेटिव इस तरह से चेंज होता जाएगा तो मैनी वन हो जाएगा। तो हम इसको सॉल्व करते हैं न्यूमरेटर को। तो न्यूमरेटर को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास four x cube plus x square plus four x plus one, minus में आ जाएगा four x cube minus two x square minus two x. तो फोर एक्स क्यूब वाला पार्ट आपका कैंसिल हो जाएगा, पीछे बचेगा minus x square plus two x plus one. अब जो आपके पास ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ से आप इसके अंदर देख सकते हो कि जीरो से टू है ना, या जीरो से इन्फिनिटी और वन से इन्फिनिटी में किस तरह से बिहेव करेगा। तो आप इसका ग्राफ बना के देख सकते हो कि ये क्वाड्रेटिक कहाँ पॉजिटिव है और ये क्वाड्रेटिक कहाँ पर आपके पास नेगेटिव आ जाएगी इस तरह से। तो हम इसी के अंदर ग्राफ बना के देखेंगे कि ये कहाँ इंक्रीज कर रहा है, कहाँ पे डिक्रीज कर रहा है। जहाँ हमेशा पॉजिटिव हो या हमेशा नेगेटिव हो वहां पर वन वन होगा, बाकी जगह ये कैसा आ जाएगा हमारे पास, चेंज हो जाएगा, मैनी वन आ जाएगा। तो ये इजी क्वेश्चन है क्लास ट्वेल्थ फंक्शंस का, जिसको हम डायरेक्टली यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते थे। ठीक है, तो इस तरह से इसको अपन अप्रोच कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे अगर आप ग्राफ बनाएंगे तो वन पर इसका वर्टेक्स आएगा, वन पे वैल्यू आ रही है इसकी टू के बराबर, ठीक है। और ज़ीरो पर अगर वैल्यू निकालोगे तो ज़ीरो पे वैल्यू आ जाएगी वन, और टू पे वैल्यू निकालेंगे तो टू पे भी आ जाएगी वन। तो इसमें ये हमेशा पॉजिटिव है। आगे एक पॉइंट आएगा जब ये जाकर क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, पर ज़ीरो से टू में ये वन वन है। तो सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्लास इलेवेंथ के कॉम्प्लेक्स नंबर से आया है। तो इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है आपको रियल पार्ट से रिलेटेड, और फिर इमेजिनरी पार्ट के बारे में आपसे कुछ पूछा है, उसका साइन पूछा है। तो z1 कॉम्प्लेक्स नंबर को आप x1 plus iota y1 मान सकते हैं, और जो आपका z2 कॉम्प्लेक्स नंबर है इसको आप x2 plus iota y2 इस तरह से मान सकते हैं। अब पहले आपको real part of z1 z2 निकालना है, तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो z1 z2 जब आप सॉल्व करेंगे तो z1 z2 बनेगा x1 x2 minus y one y two, है ना, और आयोटा के अंदर आपके पास आ जाएगा x two y one plus x one y two. Imaginary part से हमें कोई मतलब नहीं है, हमारा ये जो x one x two minus y one y two ये रियल पार्ट है, ये जीरो है। तो यहाँ से साफ साफ पता चल रहा है कि एक्स वन एक्स टू किसके बराबर आ रहा है, वाई वन वाई टू के बराबर। बात समझ में आ रही है? अब real part of z one plus z two, z one plus z two करोगे तो इसका रियल पार्ट आ जाएगा x one plus x two जो कि जीरो के बराबर है। तो एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू जा रहा है, तो अगर आपका एक्स वन के है तो एक्स टू हो जाएगा माइनस का के। तो ये जो प्रोडक्ट है x one into x two जो वाई वन वाई टू दोनों इमेजिनरी पार्ट के, imaginary part of z one जो वाई वन है और imaginary part of z two जो वाई टू है, इनके प्रोडक्ट के बराबर है एक्स वन एक्स टू, और ये के इंटू माइनस के, माइनस का के स्क्वायर आ रहा है। के स्क्वायर पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली माइनस के स्क्वायर नेगेटिव हो जाएगा। तो अगर के स्क्वायर माइनस के साथ, क्योंकि ये क्वांटिटी नेगेटिव आ रही है, वाई वन वाई टू दो क्वांटिटीज का प्रोडक्ट नेगेटिव है, तो इसका मतलब एक क्वांटिटी पॉजिटिव होगी दूसरी नेगेटिव हो जाएगी। तो ये अगेन क्लास इलेवेंथ का इजी क्वेश्चन। थर्ड वाले पर आते हैं, तो ये एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने की कोशिश कर सकते हैं। इसे आप पहले dx से डिवाइड कर लेंगे तो dy by D x हो जाएगा, है ना, साथ में एक्स स्क्वायर है, प्लस में यहाँ y x plus one है। अब पूरे को अपन यहाँ एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा dy by D x, है ना, ब्रैकेट अगर अपन यहाँ ओपन करेंगे तो y by x आ जाएगा, और साथ में हमारे पास क्या आ रहा है ये पूरा इसको ऐसे, तो ये वेरिएबल सेपरेशन ही हो जाएगा, इसमें आपको लीनियर भी नहीं बनाना पड़ेगा, आप डायरेक्टली यहाँ इसको अरेंज कर सकते हैं। तो हमें इसको करने की भी जरूरत नहीं है, हम सिंपली यहाँ पे वेरिएबल सेपरेशन ही यूज कर लेते हैं, वो ज़्यादा आसान है। तो अगर अपन यहाँ वेरिएबल सेपरेट करेंगे तो dy वाले पार्ट को राइट साइड में भेजो, उसके नीचे आप y भेज सकते हैं, और dx वाले पार्ट को आप लेफ्ट में रहने दो, उसके नीचे x स्क्वायर आ जाएगा। अब दोनों साइड इंटीग्रेट कर लेंगे तो ये माइनस एल एन वाई आ जाएगा, वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा एल एन एक्स, और वन बाय एक्स स्क्वायर का माइनस वन बाय एक्स और एक प्लस का सी आएगा। वन कॉमा वन से पास कर रहा है बेटा तो y में भी वन रख दो, x में भी वन रख दो, ये जीरो हो जाएगा आपके पास, है ना, तो माइनस वन प्लस सी ऐसा आ जाएगा, तो c बराबर अपने पास वन आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगर इसको रीराइट करेंगे अपन, है ना, तो c वाला जो पार्ट है one minus one by x, ये आ जाएगा हमारे पास यहाँ पर माइनस, इसको एक तरफ ले आएंगे तो l n x plus l n y, है ना, और इसको दूसरी तरफ भेज देंगे, तो ये रीअरेंज कर दिया। तो यहाँ से आपके पास फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में भी इससे टफ सवाल है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन है, class twelfth, easy question, simple variable separation कर सकते थे आप। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं, ये मॉडरेट क्वेश्चन है।
बेसिकली जो आइडिया है वो केली हैमिल्टोनियन थ्योरम से आया। चैनल पर इसका वीडियो है तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर देखें। उसके अंदर मैंने आपको ये एप्लीकेशन बताई थी कुछ मंथ्स पहले। तो डायरेक्टली केली हैमिल्टोनियन नहीं लगाना है हमें, तो कैसे करेंगे इसको समझने की कोशिश करो। ए स्क्वायर किसके बराबर है, थ्री ए प्लस ए आई, है ना, ए की पावर फोर बनाना है। तो ए की पावर फोर का मतलब क्या हो जाएगा आपके पास, A square into A square हो जाएगा, तभी बनता है। तो आपके पास ये जो दे रखा है आपको एक्सप्रेशन, आप इसको खुद के साथ ही वापस क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई। तो अगर आप इसको खुद के साथ वापस मल्टीप्लाई करोगे तो टर्म बाय टर्म मल्टीप्लाई करना, ये आएगा nine A square, A into I या आई इंटू ए वापस ए आता है बेटा, है ना। तो ये three small A into capital A आएगा, फिर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी three small A capital A, और ए आई इंटू ए आई ये बन जाएगा A square I square, I square I ही होता है, लेकिन आंसर में सिर्फ ए और आई है। तो आपके पास ये जो ए स्क्वायर यहाँ आया है, आपको ये ए स्क्वायर इससे रिप्लेस करना पड़ेगा दोबारा। तो ये जो अपना एक्सप्रेशन बना था nine A square plus six A capital A और प्लस का ये जो आपके पास ए स्क्वायर आई आ रहा था, इसमें ए स्क्वायर को वापस आप यहाँ से रिप्लेस कर देंगे किसके साथ, three capital A plus A into I के साथ, ऐसा। अब यहाँ पर अपन टर्म्स जो है वो कॉमन लेने की कोशिश कर सकते हैं। तो यहाँ नाइन प्लस सिक्स ए ये तो कोफिशिएंट हो जाएगा कैपिटल ए का, और आई का कोफिशिएंट आ जाएगा three A plus A square. अब यहाँ आपके पास चीजें आसान हो गई, ट्वेंटी वन जो है वो नाइन प्लस सिक्स ए हो जाएगा, तो यहाँ से आप जब इसको बराबर करोगे तो ए टू आ जाएगा, और कैपिटल आई का कोफिशिएंट बी है, इसको इसके बराबर कर देंगे तो स्मॉल बी आ जाएगा। तो मॉडरेट था बट ये सिंपल सा लॉजिक लगाते ही सब्सटीट्यूशन से आंसर आ जाता। मैट्रिक्स या मैट्रिसेस चैप्टर का क्वेश्चन है क्लास ट्वेल्थ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको एरिया बाउंडेड निकालना है। तो पहले अपन इसको प्लॉट करते हैं, ये सर्कल का इंटीरियर है, सर्कल का रेडियस रूट ट्वेंटी वन है, ये उसके अंदर का हिस्सा है, और x should be greater than equal to one, इस पे बाद में आते हैं। पहले बना लेते हैं पैराबोला। तो अपन यहाँ पे ऐसा y square equal to four x type का पैराबोला यहाँ पे बना सकते हैं, और इसके केस के अंदर सर्कल और पैराबोला के लिए ये रीजन कॉमन आ जाएगा इनइक्वालिटी के अकॉर्डिंग। आप चाहो तो इन दोनों को सॉल्व करके इनका इंटरसेक्शन पॉइंट भी निकाल सकते हो। वाई स्क्वायर की जगह फोर एक्स रख देना आप, तो आपके पास ये इनइक्वालिटी आ जाएगी। अब यहाँ से अपन फैक्टराइजेशन कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो x बराबर थ्री लेंगे क्योंकि फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो ये हमारे पास जो लाइन है ये x इक्वल टू थ्री वाली है, बट आपको चाहिए x greater than equal to one, तो x greater than equal to one यहाँ कहीं पीछे रह जाएगा ऐसा। तो एक्चुअल ये x इक्वल टू वन है, आपको अब जो रीजन चाहिए है ना वो ये वाला आएगा, ये पूरा x इक्वल टू वन से लेकर आगे पूरा ऐसा।
तो ये रीजन हमें यहाँ पे चाहिए, ये रूट ट्वेंटी वन है। तो आप इसके दो पार्ट्स कर सकते हो। अगर अपन इसको रीड्रॉ करेंगे ना थोड़ा सा, तो ये कुछ ऐसा आ रहा है, ये तो पैराबोला है और इसके आगे आपके पास सर्कल है, ये है x बराबर थ्री वाली लाइन और हमको इसके राइट साइड का एरिया चाहिए, ये x इक्वल टू वन है। तो वन से लेकर के थ्री तक ये वाला जो पोर्शन अपन यहाँ बना रहे हैं ना बेटा, इसमें तो आप इंटीग्रेट करोगे पैराबोला को, और थ्री से लेकर रूट ट्वेंटी वन में आप किसको इंटीग्रेट कर लोगे, सर्कल को। बात समझ में आ रही है? तो अगर अपन यहाँ देखें तो यहाँ y आ जाएगा two root x plus minus, ऊपर नीचे दोनों है, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे टू टाइम्स ऊपर और नीचे, है ना, वन से लेकर के थ्री और यहाँ पर आ जाएगा रूट एक्स। आगे अगर आप थ्री से लेकर के रूट ट्वेंटी वन जाओगे तो इसमें भी डबल कर लेना, आप टू टाइम्स कर लेना, यहाँ पर सर्कल की ऊपर वाली ये ब्रांच ले लेते हैं अपन यहाँ, है ना। तो इसमें y बराबर क्या आ जाएगा, प्लस माइनस आएगा root twenty one minus x square. अपन न्यूमर ऊपर वाला प्लस वाला इंटीग्रेशन लेकर डबल कर देंगे। तो एक ये टर्म निकालना है सर्कल वाला जो इंटीग्रेशन है, और एक ये वाला, लिमिट का ध्यान रखते हुए। तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस I am sure आपने एरिया में और एनसीईआरटी में करी होगी। तो एरिया का क्वेश्चन है, मे बी लेंदी हो सकता है, पर क्लास ट्वेल्थ को अपन इसको इजी कैटेगरी में डाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आएँगे, डोमेन निकालना है। तो लॉग है तो क्या चीजें ध्यान रखोगे कि जैसे ये बेस है तो बेस होता है जीरो से बड़ा, है ना, और इन्फिनिटी कभी भी, ये वन कभी भी नहीं हो सकता, base can not be equal to one. इसका बेस है, ये भी जीरो से ले बड़ा होगा, लेकिन ये भी कभी भी वन नहीं हो सकता, तो इसका भी अपन को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। फिर ये क्वांटिटी, लॉग के अंदर जो भी क्वांटिटी होती है ये जीरो से बड़ी होती है, इसी तरह ये भी जीरो से बड़ी होगी। एक और चीज का ध्यान रखना पड़ेगा बेटा कि denominator can never be equal to zero. Log zero तब होता है जब नंबर वन हो जाए। तो x माइनस फोर जो यहाँ पर है आपके पास नीचे लॉग में, this should not be equal to one. तो ये इनइक्वालिटी है ना, ये वाली इनइक्वालिटी और ये वाली इनइक्वालिटी से आपके पास क्या आ जाएगा कि x should be greater than four, four से इंफिनिटी, और यहाँ से आ जाएगा कि x should not be equal to five. तो ये बड़ा ही इजी क्वेश्चन हो गया, है ना। तो ये डोमेन का क्वेश्चन है। फंक्शन से दो क्वेश्चन आए, सरप्राइजिंग है थोड़ा सा, है ना। क्लास ट्वेल्थ के क्वेश्चन इस शिफ्ट में ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, बट इजी क्वेश्चन हैं, छह में से पाँच इजी हैं। सेवेंथ पे आते हैं, इंटीग्रेशन है, स्प्लिटिंग द लिमिट करना पड़ेगा, ग्राफिकली देखना पड़ेगा कि कहाँ स्प्लिट करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा मॉडरेट बना देते हैं क्योंकि ग्राफ यूज हो रहा है। है डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन, और इसमें यूज क्या होगा, यूज होगी इसके अंदर अपने पास यहाँ पे स्प्लिटिंग ऑफ लिमिट्स। तो क्वेश्चन है, अब यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर का ग्राफ जो है लेना आपको सिर्फ जीरो से टू है, तो जीरो से टू में आप एक्स स्क्वायर बनाओगे, है ना, तो ये इस तरह से जीरो से टू में बनेगा और टू पे वैल्यू आ जाएगी फोर। और इंटीजर पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ पता है जीरो पे जीरो होता है, वन पे वन तक जीरो ही होगा, वन पे इसकी वैल्यू आ जाती है हमारे पास किसके बराबर, वन। लेकिन आपको एक्चुअली क्या करना है, आपको one plus integer part x बनाना है। तो one plus integer part x के अंदर आपका ये जो इंटीजर पार्ट एक्स वाला ग्राफ था ये वन यूनिट ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। बात समझ रहे हो मेरी? तो ये कुछ ऐसे बनेगा बेटा, जीरो से लेकर वन में वैल्यू वन रहेगी और वन से लेकर के टू तक इसकी जो वैल्यू आएगी ये टू रहेगी। बात समझ आ रही है? अब अगर आप यहाँ पर पैराबोला बनाओगे y बराबर एक्स स्क्वायर तो ये कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, और एक पॉइंट ऐसा आएगा जब भी इसको कट करके ऊपर निकल जाएगा, है ना। तो आपको इसके मैक्स का एरिया चाहिए, तो मैक्स के एरिया के लिए क्या करेंगे कि भाई यहाँ तक अगर आप देखोगे तो पहले इंटीजर पार्ट ही मैक्स है, तो हम इंटीजर पार्ट ही लेंगे, लेकिन उसके आगे पैराबोला ले लेंगे। तो किस पॉइंट पे ये दोनों बराबर आ रहे हैं ये निकालते हैं। तो इंटीजर पार्ट की तो वैल्यू टू आ रही है, पैराबोला एक्स स्क्वायर है, दोनों को बराबर कर लोगे तो एक्स आ जाएगा रूट टू। तो इसका मतलब क्या हुआ कि one plus integer part x का तो ग्राफ बनेगा कहां से कहां आपके पास रूट टू तक, रूट टू तक आपके पास integer part x plus one का ग्राफ बनेगा, और उसके आगे जो आपकी वैल्यू आएगी वो कौन सी आ जाएगी, एक्स स्क्वायर तक की, रूट टू से लेकर के टू तक। तो अब आपको ये एरिया निकालना है इसके नीचे का, तो जीरो से वन के अंदर ये एरिया तो वन आ गया आपके पास। फिर ये रेक्टेंगल देखो, इसकी विड्थ है रूट टू माइनस वन और हाइट है टू, तो ये आ जाएगा two times root two minus one. और अब आगे का ये जो एरिया है जो पैराबोला का आपको निकालना है, इसमें आप सिंपली एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन कर दोगे रूट टू से टू, और इन तीनों को हम ऐड कर देंगे। तो मॉडरेट है, स्प्लिटिंग ऑफ लिमिट्स लगेगी, ध्यान से करना है, मैक्स फंक्शन का यूज हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ नहीं नाइन्थ पे आते हैं, एट्थ पे बाद में आ जाएंगे, शायद लास्ट में रीअरेंज करने में रह गया है। तो तीन बैड एप्पल्स है और सेवन गुड एप्पल्स है, तो प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि चार गुड एप्पल्स आ जाएं, है ना, अगर if four apples are drawn simultaneously, ठीक है, तो we have to find the probability of finding four good apples if four apples are drawn. तो टोटल दस में से चार एप्पल निकालने के क्या तरीके हैं, टेन सी फोर, इसको सॉल्व करेंगे तो ये seven into nine into ten upon one into two into three into four, ऐसा आ जाएगा टू हंड्रेड टेन। अब चारों ही एप्पल्स जो हैं वो गुड एप्पल्स हो, तो गुड एप्पल्स के कितने तरीके हो गए, सेवन सी फोर, ये आ जाएगा थर्टी फाइव, तो ये आ जाएगा one upon six. Actual question ये नहीं था, एक्चुअल क्वेश्चन क्या था मैं उस पर लास्ट में आऊंगा। अभी इस कंसेप्ट के साथ बेयर करो, पी एंड सी का है, मैं इस पे वापस आने वाला हूं एंड के अंदर। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये तो एकदम हलवा था, है ना, क्लास इलेवेंथ का कंसेप्ट है, इसमें कुछ भी नहीं था। क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं, तो ये क्वाड्रेटिक का कंसेप्ट है जो लिमिट के अंदर लग रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे सोचना पड़ेगा आपको। तो वैसे तो मॉडरेट टू टफ है, बट आप चाहो तो इसको टफ मान सकते हो। तो लिमिट निकालनी है x tending to two p plus, two p plus मतलब टू पी के आगे, टू पी प्लस एच ऐसा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखो x इक्वल टू टू इसका रूट है, तो पहले तो हम इसमें टू पुट कर देंगे, तो ये आ जाएगा four plus two p plus q, ये आ जाएगा जीरो।
बात समझ में आ रही है आपको? तो यहाँ से आप देख सकते हो कि q plus four आ जाएगा माइनस टू पी। अब इसको यहाँ पे काम कैसे लेना है ये ध्यान से देखोगे, जिस पे लिमिट आप निकाल रहे हो ये q plus four का होल स्क्वायर है बेटा, तो माइनस टू पी जैसे ही इसमें आएगा ये फोर पी का होल स्क्वायर बन जाएगा, four p square. Minus two p रखेंगे तो फोर पी स्क्वायर बन जाएगा, तो ये ऐसा आ जाएगा one minus cos x square minus four p x plus four p square numerator में, और डिनोमिनेटर में x minus two p square है ही हमारे पास, तो डिनोमिनेटर के अंदर x minus two p square ये हमारे पास ऐसा आ जाएगा। अब अगर यहाँ पर आप देखोगे तो कॉस के अंदर बन जाएगा x minus two P का होल स्क्वायर, कुछ ऐसा, ठीक है। कॉस के अंदर ही है ये पूरा कॉस थीटा ही है, तो वन माइनस कॉस थीटा हमें पता है क्या होता है, one minus cos theta two sine square theta by two, तो ये यहाँ पर ऐसा आ जाएगा और नीचे x minus two P का होल स्क्वायर है। तो बेटा अब आप यहाँ पर क्योंकि x tending to two p plus है, आप x को रिप्लेस कर दोगे टू पी प्लस एच से, तो ये हमारे पास लिमिट ऐसी बन जाएगी टू साइन स्क्वायर है ना, x minus two P को h रख देंगे, h by two, और नीचे आ जाएगा एच स्क्वायर। अब ये स्टैंडर्ड लिमिट है और सॉल्व करके आप आंसर देखेंगे तो हाफ आ जाएगा। तो ये थोड़ा सा क्वाड्रेटिक वाला कंसेप्ट होल स्क्वायर करने के साथ स्टैंडर्ड लिमिट में मिक्स कर दिया, तो मॉडरेट है बेसिकली, नहीं चमकता है क्वाड्रेटिक तो टफ हो जाएगा, है ना। तो है लिमिट्स क्लास ट्वेल्थ का ही टॉपिक मानेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इलेवेंथ पे आते हैं। तो स्ट्रेट लाइंस का सवाल है, straight line class eleventh, calculation wise lengthy है तो आप इजी टू मॉडरेट मान सकते हो, ठीक है। अब y बराबर x upon root three light की रे आती है और एक सरफेस से टकरा जाती है, ऐसा बात समझ में आ रही है। तो अगर आपको रिफ्लेक्टेड रे की इक्वेशन निकालनी है तो हमने यहाँ चैनल पे स्ट्रेट लाइंस का एक बहुत अच्छा सा टॉपिक डिस्कस किया था जिसमें कुछ ट्रिक्स थी, तो tricks of straight line and a point, please channel पे जाके देखें, मजा आएगा आपको, छोटा सा वीडियो है। तो ये लाइन यहाँ आती तो पहले आप ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लो, है ना। तो y की जगह आप x अपॉन रूट थ्री लिख लो, तो आपके पास ये ऐसा आ जाएगा इक्वल टू वन। अब आप x common ले लोगे तो ये आ जाएगा root three upon root three plus one. तो ये आपके पास ये वाला x coordinate आ गया और y इसका one upon root three times है। तो ये इंसिडेंट रे जिस पॉइंट पे टकरा रही है तो पहले आपने ये पॉइंट निकाल लिया। अब रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जाएगी, तो रिफ्लेक्टेड रे के लिए एक पॉइंट तो पता, एक पॉइंट और पता चल जाए तो मजा आ जाएगा। तो इसके लिए एक सिंपल सा कंसेप्ट होता है बेटा कि ये जो लाइन है ना आपके पास, इस पर आप एक पॉइंट मान लो और ये जो मिरर है आपके पास x plus Y बराबर वन, इसमें इसकी इमेज निकाल लो। तो ये इमेज जो है ये रिफ्लेक्टेड रे को पीछे एक्सटेंड करोगे तो इसी पे लाई करती है। तो मैं यहाँ पर एक पॉइंट लेकर इसकी इस लाइन में इमेज निकाल लूंगा और ये एक और पॉइंट मिल जाएगा रिफ्लेक्टेड रे पर, फिर मैं इसमें टू पॉइंट फॉर्म लगा दूंगा।
तो जैसे ही रिफ्लेक्टेड रे की इक्वेशन आएगी फिर आप y बराबर जीरो करके देख सकते हो कि वो x axis को कहां पर कट कर रहा है। तो अपन एक पॉइंट लेते हैं पहले y बराबर x upon root three पे, कोई भी पॉइंट ले सकते हो जो भी आपकी इच्छा है। जैसे मैं यहाँ पे जीरो कॉमा जीरो ले लेता हूँ, ये इस पे लाई करता है। तो जीरो कॉमा जीरो की इमेज निकालेंगे। इसमें इमेज का मैं फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, आपको कंसेप्ट आता है तो आप कंसेप्ट भी यूज कर सकते हैं। X minus zero upon a, y minus zero upon b minus two, अब जीरो कॉमा जीरो इसके अंदर रख देंगे x plus y minus one में, और नीचे a square plus b square, तो ये वन बन जाएगा। तो ये जो इमेज आएगी ये आ जाएगी वन कॉमा वन। तो अब आपको बस टू पॉइंट फॉर्म लगाना है किसमें, वन कॉमा वन में, और ये जो रूट के अंदर कोऑर्डिनेट आए इसमें, जैसे ही लाइन आएगी वाई जीरो करके आप पॉइंट निकाल सकते हो। ठीक है, तो ट्राई कर सकते थे आप, ये डिफिकल्ट नहीं था। हाँ, अगर आपने इंसिडेंट रे से रिफ्लेक्टेड रे निकाली है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं बेटा। बहुत सिंपल, मतलब कुछ चीज़ें ज़रूर इस पेपर में मेरे को सरप्राइजिंग लगी, जैसे स्ट्रेट लाइन के दो क्वेश्चंस आए हैं, फंक्शंस के भी दो क्वेश्चंस आए हैं, तो ऐसा रेयरली देखने को मिलता है। तो एक छोटी सी टिप आपको दूंगा बेटा यहाँ, है ना। आ, हम अक्सर मेंस की तैयारी करते हैं तो बोलते हैं सर आ, या मैम वो क्वेश्चंस बताओ जिनका वेटेज ज़्यादा है, है ना, या वो क्वेश्चंस बताओ जिनसे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, है ना। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, ना मेंस में होता है ना एडवांस में होता है। जो आपकी शिफ्ट है उसके अंदर किसी भी चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, इजी, मॉडरेट, टफ, और कितने भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, हमें बिल्कुल आइडिया नहीं है। बात समझ रहे हो आप मेरी? तो तैयारी जितनी करो, कॉम्प्रिहेंसिव करो और पूरी करने की कोशिश किया करो कि यही अच्छा एग्जाम है तो आपको डिटेल में चीज़ें आनी चाहिए, है ना। उस चीज़ पे मत जाया करो कि यार इससे वेटेज ज़्यादा था ये कर ले, तो किसी ने नहीं सोचा स्ट्रेट लाइन के दो क्वेश्चन आएंगे, पर यहाँ पर आए। तो खैर क्वेश्चन पर आते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ए पॉइंट इस लाइन पे लाई करता है, तो ए पॉइंट जो है वो इस पे लाई करेगा कहीं, है ना। और ये लाइन जो है, ये लाइन कौन सी हो गई हमारे पास, x plus Y बराबर जीरो, इस पे कहीं पे ए लाई करेगा, नहीं सॉरी इस पे लाई करेगा, y minus two x बराबर टू, ऐसा, ठीक है। और बाकी जो दोनों पॉइंट है, है ना, तो ये सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन है। ये लाइन क्वेश्चन के अंदर नहीं लिखी हुई आई थी, ये इन्होंने ऑनलाइन जहां से मैंने लिया है, इन्होंने ऐसे ही लिख दिया है मेमोरी बेस्ड के नाम पे, बट ये लाइन एक्चुअल क्वेश्चन में नहीं थी। उन्होंने सिर्फ इतना बोला था B and C are symmetric with respect to origin. तो symmetric with respect to origin का मतलब ही ये होता है बेटा कि अगर एक पॉइंट ए कॉमा ए है तो दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा आपके पास, a comma minus a comma minus a, है ना। जितना वो ऊपर है उतना ही ये इस तरफ नीचे है। तो ये दोनों पॉइंट ऐसे आ जाएंगे, एक ए कॉमा ए, एक minus a comma minus a, दोनों का मिड पॉइंट ओरिजिन हो जाएगा जीरो जीरो। इक्विलेटरल ट्रायंगल में मीडियन, ऑल्टीट्यूड, सारी चीजें सब कुछ सेम होती है। तो आप जीरो जीरो पॉइंट की इस लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लो। ये जो लाइन दे रखी ना आपको, y minus two x बराबर टू, है ना। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगी, ये एक्चुअली हाइट मिल जाएगी जो हमें चाहिए यहाँ से। तो आप ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पे निकालने की कोशिश करेंगे। तो अगर अपन यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है अपने पास, आ, नहीं परपेंडिकुलर भी नहीं निकाल सकते क्योंकि ये एंगल 90 ऐसा ज़रूरी नहीं। हाँ ये बोल सकते हैं हम कि ये एंगल जो होगा ये क्या हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा। ये माइनस ए माइनस ए हो गया हमारे पास, और साथ ही साथ ये हमारे पास ए कॉमा ए हो गया। हाँ ये पॉइंट जरूर इसके ऊपर यहाँ पर लाई करेगा, जो हमारी लाइन है y plus x बराबर जीरो। तो हमें ये निकालना है, हमें बेसिकली एरिया चाहिए, root three by four side square निकालने की हम यहाँ पर कोशिश करेंगे। बात समझ में आ रही है आपको? तो इसके केस के अंदर हम ए पॉइंट कुछ भी ले सकते हैं ऊपर, जैसे आप x को t ले लो, है ना, तो y आ जाएगा टू टी प्लस टू कुछ ऐसा। तो ये पॉइंट आपके पास आ जाएगा t comma two t plus two, ये कुछ इस तरह से आ जाएगा हमारे पास। क्या ये बात समझ में आ रही है आप सभी को? तो इसके केस के अंदर अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इक्विलैटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज जो है उसको यूज करने की यहाँ पर अपन कोशिश करने वाले हैं। बात समझ रहे हैं? तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जीरो जीरो जो मिड पॉइंट है उससे उसको ज्वाइन किया, तो ये सिर्फ मीडियन नहीं है, ये परपेंडिकुलर भी है। तो अपन इस ऑल्टीट्यूड की इक्वेशन निकाल सकते हैं बेटा, है ना। जैसे ये लाइन थी आपके पास, ये दो पॉइंट है a comma a minus a comma minus a, आपको यहाँ से ये जो लाइन दे रखी थी y प्लस एक्स बराबर जीरो, ये आपको निकालनी थी। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से हमारे पास ये आएगा, है ना। तो अभी ये लाइन ले लेते हैं सॉल्व करने के लिए, एग्जैक्ट क्वेश्चंस नहीं होते ऑनलाइन मेमोरी बेस्ड, है ना। तो अभी के लिए हम इसको अज्यूम कर लेते हैं ये यही है। तो इसके परपेंडिकुलर जो लाइन लोगे आप, है ना, तो उसका इसका स्लोप माइनस वन है, उसका स्लोप वन हो जाएगा और जीरो जीरो से पास करेगी। तो y बराबर क्या आ जाएगा आपके पास, x। और ये t comma two t plus two जो अपन लिख रहे हैं ना, ये t comma two t plus two इस लाइन का जनरल पॉइंट y बराबर x पर भी लाई करेगा क्योंकि ये मीडियन ऑल्टीट्यूड दोनों है। तो आप y बराबर x इसके अंदर रखेंगे बेटा, तो t बराबर क्या आ जाएगा आपके पास, टू आ जाएगा। तो t बराबर टू रखेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास पॉइंट टू कॉमा सिक्स। अब हम इसका क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ से। ये आपका हो जाएगा ऑल्टीट्यूड, तो two comma six zero zero से डिस्टेंस आ जाएगा रूट फोर्टी के बराबर। और ऑल्टीट्यूड का फॉर्मूला जो होता है वो हमारे पास होता है root three upon two times side. तो यहाँ से आपके पास साइड आ जाएगी, अगर डेटा इन्होंने सही दिया है तो ऐसा ही आएगा। और फिर आप इसके अंदर साइड आने के बाद इक्विलैटरल ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं जो होता है रूट थ्री बाय फोर और इंटू में यहाँ पर हमारे पास आ जाता है साइड का होल स्क्वायर। तो अगेन मेमोरी बेस्ड है, कुछ चीज़ें यहाँ पे एम्बिगुअस है, हम श्योरिटी से नहीं बोल सकते, ठीक है, कि किस तरह से आएंगी, बट, uh, ठीक है, तो यहाँ से हम पॉइंट ए निकाल लेंगे और ऑल्टीट्यूड आ जाएगा, जीरो जीरो से डिस्टेंस ले लेंगे उस पॉइंट की, वो root three by two time side होगा, फिर root three by four side square लगा देंगे। तो लॉजिकल क्वेश्चन है, इजी है बट लॉजिकल है, तो मॉडरेट मानेंगे इसको। स्ट्रेट लाइन का दूसरा सवाल। आगे बढ़ते हैं थर्टींथ। तो ऐसे क्वेश्चंस पीवाईक्यू के अंदर आ रखे हैं, मैथमेटिकल रीजनिंग का लॉजिकल क्वेश्चन है क्लास इलेवन, बट इजी लेंगे, क्यों? क्योंकि पीवाईक्यू में आ रखा है। तो ये बोल रहे हैं ये फैलेसी है, तो फैलेसी का मतलब है जो ऑलवेज हो फॉल्स, और ये इंप्लाइज है, इंप्लाइज हमेशा लास्ट में कैलकुलेट होगा, पहले ये कैलकुलेट होगा फिर ये कैलकुलेट होगा। तो एक तो तरीका है कि आप ऑप्शंस ही पुट करके चेक कर लो, है ना। दूसरा तरीका यह है कि इंप्लाइज एक ही केस में फॉल्स होता है जब ट्रू से फॉल्स जाते हैं, तो इसी केस में फॉल्स होता है, तो इसका मतलब इसको फॉल्स होना पड़ेगा। अब और तभी फॉल्स हो पाता है बेटा जब इंडिविजुअली सारी चीजें फॉल्स हो, तो इसका मतलब आर फॉल्स है और नेगेशन क्यू फॉल्स है। नेगेशन क्यू अगर फॉल्स है तो क्यू ट्रू हो जाएगा। तो दो चीजें तो यहीं से पता चल गई। अब ये तो हो गया फॉल्स ऑलवेज, ठीक है। अब इसको ऑलवेज ट्रू करना है, तो यहाँ पर अगर अपन देखेंगे तो इसको ट्रू बनाने की कोशिश करनी है अपन को, है ना। तो यहाँ पर अपन ट्रू बनाने जाएंगे, इसको हमेशा क्या बनना पड़ेगा, ट्रू ही बनना पड़ेगा, चाहे कोई भी केस हो, this should always be true. तो अगर यहाँ पर देखेंगे तो आ, ये वाली दो चीजें तो हमारे पास आ गई है, क्यू ट्रू आर फॉल्स। अब इसके केस के अंदर आ, यहाँ पर अब जो भी आपका पी है, तो एक बार आप इसमें ट्रू रखोगे, एक बार आप इसमें फॉल्स रखोगे, दोनों में से जिस केस में भी ये ट्रू आ जाता है वही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल था, इसको आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते थे। आगे बढ़ते हैं, तो ट्वेल्थ क्वेश्चन, ये फोर्टीन क्वेश्चन पर आते हैं। तो एरिया अंडर द कर्व का क्वेश्चन है, दो एरिया अंडर द कर्व के क्वेश्चन है। तो ये जो ट्वेंटी नाइन्थ की शिफ्ट वन है, ये मेरे ओपिनियन में बेटा बिल्कुल भी बैलेंस्ड शिफ्ट नहीं है। बैलेंस्ड का मतलब इन्होंने सारे टॉपिक्स कवर ही नहीं किए और कुछ टॉपिक्स को बहुत ज्यादा वेटेज दे दिया। तो इसको देखने की कोशिश करते हैं। तो जब आप स्क्वायर रूट लेते हो तो मॉड आता है, है ना, तो ये बन जाएगा two mod x minus one, ठीक है। तो एक हमें y बराबर टू एक्स बनाना है, एक बनाना है y बराबर two mod x minus one. तो two times mod x minus one है तो वन पे जीरो होगा और मॉड x माइनस वन का ग्राफ ऐसा बनेगा, जीरो पे वैल्यू आ जाएगी टू। y बराबर टू एक्स जो है, है ना, ये ब्रांच तो होगी टू एक्स माइनस वन वाली और ये ब्रांच हो जाएगी minus two x minus one वाली। तो y बराबर टू एक्स ओरिजिन से जाएगा दूसरे ब्रांच के पैरेलल, है ना। हमें इसका हिस्सा सिर्फ जीरो से वन में लेना है, तो हमें ओवरऑल सिर्फ और सिर्फ इस हिस्से से मतलब है, ठीक है। और ये दोनों मीट करेंगे यहाँ पे, ये जो पॉइंट है जहां पे मीट कर रहे हैं ये हाफ हो जाएगा। कौन कौन, टू एक्स और minus of two x minus one. अब आपको यहाँ पर बोला है ए और बी दो एरिया दे रखे हैं। पहला वाला जो एरिया इसमें टू एक्स छोटा है और मॉड वाला पार्ट बड़ा है, तो ये ये वाला एरिया हो जाएगा जो भी मैंने शेड किया है। और दूसरे वाले में दोनों का मिनिमम है, तो ये मैं अभी जो शेड कर रहा हूं ना ये हो जाएगा ऐसा।
और दोनों का एरिया बिल्कुल सेम है बेटा। अगर आप यहाँ पर इसको ऐसे बनाओगे ना, ये हमने हाफ निकाला था, बेस वन है और हाफ अगर आप इसमें पुट भी करोगे यहाँ पे तो ये वन आ जाएगा ऐसा, ये वन है। तो अगर आप इसका एरिया निकालोगे तब भी ये हाफ इंटू वन इंटू जो भी वन के बराबर आएगा, और ये भी area half into one into one, ये दोनों ए और बी सेम है। ये वर्टिकल वाला जो आप देख रहे हो ये ए है और ये वाला हॉरिजॉन्टल वाला बी है, ये दोनों सेम आएंगे। आपको ट्राई करना है। तो इजी क्वेश्चन है, बट अगर आपको ग्राफ नहीं बना तो आपको मॉडरेट लगेगा। आगे बढ़ते हैं, तो ये इंटीजर टाइप के कुछ क्वेश्चन है। ट्वेंटी वन के अंदर ये डिफरेंशिएबिलिटी का क्वेश्चन है, है ना, मॉडरेट मानेंगे अगेन इसको, बट क्वेश्चन अगर सिंपल है, अगर आपने डिफरेंशिएबिलिटी में फंक्शनल इक्वेशंस करी है, फंक्शनल इक्वेशंस अगेन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चैनल पर मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है आप सभी बच्चों के लिए, तो प्लीज जाकर फंक्शनल इक्वेशंस की प्लेलिस्ट देखें। चार अलग-अलग लेक्चर्स हैं, ट्राई करें, आपके एडवांस के पेपर से पहले जरूर इसे देख लें, एडवांस में जरूर पूछा जाएगा। तो y की जगह यहाँ पे h रख देते हैं, h tending to zero वाला, तो ये एफ एक्स प्लस एच बन जाएगा। एफ एक्स को लेफ्ट साइड में भेज दो बेटा, है ना, और इधर आ जाएगा एफ एच माइनस वन। ये जो वन है ना, ये एक्चुअली एफ जीरो है। अगर आप एक्स और वाई दोनों को जीरो रख दोगे तो एफ जीरो की वैल्यू वन आ जाएगी, तो यहाँ आ जाएगा एफ ऑफ जीरो। अब दोनों साइड एच से डिवाइड कर देंगे अपन और लिमिट लगा देंगे, limit h tending to zero. तो लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगी एफ डैश ऑफ एक्स और राइट हैंड साइड बन जाएगी एफ डैश ऑफ जीरो, जिसकी वैल्यू टू के बराबर है। तो एफ डैश एक्स कॉन्स्टेंट आ गया टू, दोनों साइड इंटीग्रेट कर लो तो एफ एक्स आ जाएगा two x plus c. C कैसे निकालोगे आप, एफ जीरो पे वैल्यू वन है तो एफ जीरो के लिए दोनों साइड जीरो रखो, ये वन बन जाएगा और ये सी बन जाएगा। तो सी वन आ गया और एफ एक्स आ गया टू एक्स प्लस वन। अब इसमें माइनस टू रख के मॉड लगा लेना, तो एकदम हलवा सवाल बन जाएगा ये, ठीक है। तो इजी ही है, बट आपको नहीं आती फंक्शनल इक्वेशंस तो फिर ये नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, तो ये जीपी का सवाल है, तो सीक्वेंस सीरीज क्लास इलेवेंथ है ये, और अगेन वेरी इजी क्वेश्चन है, है ना, तो वेरी इजी है, सबसे होना चाहिए था। जीपी में पॉजिटिव नंबर्स हैं तो आर पॉजिटिव लेना बेटा ध्यान से। ए फाइव और ए सेवन फिफ्थ टर्म होता है ऐसा, सेवेंथ टर्म हो जाएगा कुछ ऐसा, ये ट्वेल्व है, ठीक है। और ए फोर ए सिक्स जो है, ए फोर क्या होगा, ए फोर होगा ए आर क्यूब और ए सिक्स हो जाएगा ए आर की पावर फाइव, ये आ जाएगा आपके पास नाइन। तो आपके पास बेसिकली दो इक्वेशन दो वेरिएबल आ गए, है ना, इसमें कुछ भी नहीं बचा। तो ये ए स्क्वायर आर की पावर एट नाइन है, स्क्वायर रूट ले लो तो ए आर की पावर फोर आ जाएगा, है ना, थ्री के बराबर, प्लस माइनस थ्री नहीं ले रहा क्योंकि पॉजिटिव नंबर है, तो आप इसको सिंपली थ्री से रिप्लेस कर लो, तो ए आर की पावर सिक्स नाइन आ जाएगा, ए आर की पावर फोर थ्री आ जाएगा, और फिर कुछ बचा ही नहीं, डिवाइड कर दोगे तो आर स्क्वायर थ्री आ जाएगा, ए बी आ जाएगा। सेवेंथ और नाइन्थ टर्म निकाल के आंसर कमेंट्स में बता सकते हो कि क्या आपका थर्टी सिक्स आ रहा है या नहीं आ रहा। इजी क्वेश्चन। ट्वेंटी थ्री फिर से फंक्शनल इक्वेशन, तो जैसा मैंने बोला चैप्टर बैलेंस्ड रूप में नहीं है, बैलेंस्ड फॉर्म में नहीं है, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा कुछ सेलेक्टिव पोर्शन से आए हैं, इसीलिए बोलता हूँ पहले, अभी फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं कि चैप्टर के पीछे मत पड़ा करो कि यार इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आ जाएंगे, नहीं, तैयारी पे ध्यान दो, प्रोसेस पे ध्यान दो, रिजल्ट की चिंता मत करो, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ने के बाद रिजल्ट होता है कि बेटा अगर F x plus Y, F x plus F Y है तो एफ एक्स के एक्स के बराबर होता है, ठीक है। F one one by five है, इसमें पुट कर देंगे तो के वन बाय फाइव आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो एफ एक्स आ गया हमारे पास एक्स अपॉन फाइव, ठीक है। तो ये एफ एन जो है ये एन बाय फाइव बन जाएगा, एन से एन कट गया। अब ये special series, sequence and series merge कर देते हैं। टफ नहीं होते मेंस के सवाल, लेंदी होते हैं, इसको मॉडरेट मान लेते हैं। और अब हम स्प्लिट करने के लिए तैयार हैं। समेशन है, डिनोमिनेटर में डायरेक्ट कर नहीं सकते, टेलीस्कोपिंग सीरीज में जैसे स्प्लिट करते हैं वैसे स्पेशल सीरीज में वन बाय फाइव को बाहर रखते हुए आप इसको स्प्लिट कर दोगे। अब आप n की वैल्यू पुट करेंगे वन टू थ्री एन तक, तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म के अलावा सब कुछ कट हो जाएगा बेटा, है ना। तो फर्स्ट टर्म में n को वन रख दो और लास्ट टर्म में n को n रख दो। ऐसे क्वेश्चंस आए, सिंसियरली होप आपने करे हो, तभी आप इनको अप्रोच कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? यहां से इसको सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को तो एन टेन आ जाएगा। तो ये फिर से functional equations, differentiability. Question number twenty fourth पे आते हैं। रैंक निकालने का क्वेश्चन है, पीएनसी में ही करते हैं, क्लास इलेवेंथ में आता है, पर एक छोटा सा ट्विस्ट है बेटा आपके लिए। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो डिजिट्स यही यूज करनी है, बट डिजिट्स रिपीट हो सकती हैं, तो रिपीटेशन इज अलाउड। तो ये इतना इजी नहीं है, मॉडरेट है, चमका ही नहीं, बाउंसर है तो फिर टफ है आपके लिए, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। तो सबसे पहले फाइव डिजिट नंबर बनाएंगे, रिपीटेशन अलाउड। पहले सबसे पहले न्यूमेरिकली वन आएगा सबसे छोटा, तो वन पहले प्लेस पर है, तो यहाँ फाइव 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 ऑप्शन है, रिपीटेशन अलाउड है बेटा, तो आप कोई भी डिजिट कितनी बार भी यूज कर सकते हो। फाइव की power four, six twenty five numbers तो वन से शुरू होंगे। फिर अल्फाबेटिकली टू आता है, five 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 five, five की पावर फोर, six hundred twenty five numbers आपके पास यहाँ भी आ जाएंगे। फिर आप यहाँ पे थ्री रखोगे, अब यहाँ पे पूरा खत्म मत कर देना, फाइव सेवन सेवन थ्री की रैंक निकालनी, तो थ्री के बाद अब अल्फाबेटिकली वापस यहाँ वन आ जाएगा, तो यहाँ वापस फाइव फाइव फाइव, फाइव की पावर थ्री, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। फिर थ्री के बाद आप टू लोगे, फिर से फाइव फाइव फाइव, फाइव की पावर थ्री, वन ट्वेंटी फाइव। फिर वापस थ्री के बाद आपके पास यहाँ थ्री आएगा, फिर से फाइव की पावर थ्री, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, फिर थ्री के बाद फाइव आ जाएगा। तो ये इतना पार्ट अब आपका यहाँ पे मैच कर गया। अब थ्री प्लेसेस बची है, सेवन सेवेंटी थ्री की रैंक निकालनी है, है ना। तो अब यहाँ पे सेवन सेवन थ्री बनाने से पहले फिर से पहले वन आएगा, तो अब ये ऐसा नंबर हो गया थ्री फाइव वन टाइप का, हमें थ्री फाइव सेवन पहुंचना है। तो फिर से दो प्लेसेस खाली है यहाँ पे, five into five five square, फिर थ्री फाइव थ्री आएगा, है ना, फिर से फाइव इंटू फाइव, फिर थ्री फाइव फाइव आएगा, फिर से फाइव इंटू फाइव, तो ये सब आ गया। अब थ्री फाइव सेवन आ जाएगा आपके पास, इसके आगे थ्री फाइव सेवन के अंदर फिर से ये सेवन मैच कर जाएगा, इसको हटा देंगे अब अपन, बिल्कुल भी अब अपन को इसकी जरूरत नहीं है। अब आपके पास दो ही प्लेसेस की रैंक निकालनी बची है, seventy three, three five seven already बन चुका है, अब आपको थ्री फाइव सेवन के आगे सेवन थ्री बनाना है। तो अब आप यहाँ पर पहले वन रखोगे तो वन से शुरू होने वाले पांच नंबर आएंगे, फिर वन के बाद आप यहाँ पर क्या रख लोगे, थ्री रख लोगे, फिर से पांच नंबर आएंगे, फाइव रखोगे फिर से पांच नंबर आएंगे, सेवन रखोगे तो ये मैच कर जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो फाइव फाइव फाइव, अब सिर्फ लास्ट डिजिट में थ्री आने की रैंक चाहिए, थ्री फाइव सेवन सेवन आ गया है, तो एक बार वन आएगा, एक बार टू आएगा, फिर ये थ्री आ जाएगा, तो तीसरा वर्ड और चाहिएगा यहाँ थर्ड पोजीशन पे। तो अब आप ऐड कर दो six twenty five, six twenty five, one twenty five, one twenty five, तो ये I think आ जाएगा हमारे पास, है ना। तो अब अपन इसको ऐड करेंगे सभी को, तो कैलकुलेशन का ध्यान रखना, कैलकुलेशन में गड़बड़ करेंगे तो आंसर हमारा बिल्कुल भी मैच नहीं कर पाएगा। तो कैलकुलेशन अगर हमने देख लेते हैं, हमने सही करी, ओके, तो यहाँ पे लग तो सही रहा है, तो ये 125 भी तीन बार है, इसको भूल मत जाना। तो इन सबको अपन ऐड कर लेंगे तो I think ये 1625 ऐसा कुछ या ऐसा कुछ बन जाएगा। फिर 25, 25, 25 और तीन बार ऐड कर लेंगे, फिर 5 5 5 5 तीन बार ऐड कर लेंगे और उसके बाद 1 2 3 थर्ड पोजीशन पे ही आएगा। तो अगेन तो डिफिकल्ट तो नहीं बोलूंगा, बट हाँ लेंदी क्वेश्चन था, रिपीटेशन का ध्यान रखना था, तो मैं मॉडरेट से टफ में स्विच कर रहा हूँ उसको, ठीक है। तो रैंक वाला क्वेश्चन है बेटा, रैंक वाला एक क्वेश्चन और ट्वेंटी नाइन्थ की सेकंड शिफ्ट में आया, अपन देखेंगे। तो रैंक वाला क्वेश्चन पी वाई क्यूज में बहुत बार रिपीट हुआ है, तो कुछ नया नहीं है, बट प्रैक्टिस होना जरूरी है। ट्वेंटी फिफ्थ पे आते हैं, तो ये एनसीईआरटी है, है ना। एनसीईआरटी में डेटा ये नहीं था, बट है एनसीईआरटी टाइप का। तो आप इसका पहले जनरल टर्म लिखो। जनरल टर्म क्या होगा, एनसीआर वन की power n minus r, two x की पावर are. तो कोफिशिएंट जो आएगा ना एक्स की पावर are का आपके पास, वो आएगा एनसीआर टू की पावर are. अब आपको यहाँ तीन कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स चाहिए, तो आप एक्स की पावर are है ना, एक्स की पावर आर प्लस वन और एक्स की पावर आर प्लस टू, इनके कोफिशिएंट जमा कर लो और इनका ये रेशियो है। तो पहले अपन इन दोनों को डिवाइड करते हैं, फिर इनको डिवाइड करके दो इक्वेशन दो वेरिएबल बना लेंगे। तो पहले इसका रेशियो देखो, इसका कोफिशिएंट क्या आ रहा है, ये आएगा N C R plus two, two की पावर आर प्लस टू, इसको डिवाइड कर देते हैं N C R plus one, two की पावर आर प्लस वन से, और ये eighty four upon thirty five हो जाएगा। थोड़ा सा सॉल्व करोगे ना तो सेवन से कट हो जाएगा, ट्वेल्व बाई फाइव आ जाएगा। एक और इक्वेशन जो आप बनाओगे वो इनके डिवीजन से बनाओगे, है ना। तो इन दोनों के कोफिशिएंट डिवाइड करेंगे, N C R plus one two की पावर आर प्लस वन और अपॉन में एन सी आर टू की पावर आर, है ना। तो ये तो हमें पता है डिवाइड होके टू ही बचने वाला है, इधर भी टू बचने वाला है, ये थर्टी फाइव बाई टेन आएगा जो सेवन बाई टू होता है। इसको डिवाइड करने के लिए आपको पहले फैक्टोरियल में तोड़ना पड़ेगा। तो जैसे मान लो आपको ये डिवाइड करना है N C R plus two N C R plus one, तो पहले आप फैक्टोरियल के फॉर्म में इसको कन्वर्ट करेंगे सभी, है ना। बात समझ में आ रही है आपको। डिनोमिनेटर में भी यही करेंगे, फैक्टोरियल के फॉर्म में आप इसको कन्वर्ट करेंगे और जब आप कन्वर्ट यहाँ पे कर लेंगे तो उसमें आप जब सब कुछ कट कर देंगे तो इधर नीचे आर प्लस टू बचेगा और ऊपर n minus R plus one. तो ये पहली इक्वेशन जो यहाँ पर आ रही है ऐसी आ जाएगी n minus R plus one bracket में, इसका ध्यान रखेंगे, नीचे आ जाएगा आर, एक आर प्लस टू, एक टू ऊपर यहाँ पे बच गया, ये लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगी। तो linear equation in one variable आएगा एन और आर में, वही चीज यहाँ आएगी। तो अगर आपने एनसीईआरटी से भी ये प्रैक्टिस करा है तो ये क्वेश्चन आप बिल्कुल कर सकते थे, मे बी लेंदी हो सकता है बट आप कर सकते थे, तो इसको इजी की कैटेगरी में रखेंगे। बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन है, जितनी भी शिफ्ट्स हमने अभी तक चैनल पे सॉल्व करी है सब में बाइनोमियल थ्योरम के क्वेश्चंस हैं। अगर आपकी शिफ्ट अभी तक नहीं हुई है, फर्स्ट फैब थर्टी फर्स्ट है, तो इसको प्लीज सॉल्व करके जाइए बाइनोमियल को, है ना। 26 कोप्लेनर वेक्टर्स, कोप्लेनर वेक्टर्स में डिटर्मिनेंट जीरो कर देते हैं, तो वेक्टर का क्वेश्चन सबसे इजी है ना, पेपर का इजीएस्ट क्वेश्चन है ये। तो आपको सिर्फ कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे डिटर्मिनेंट कंस्ट्रक्ट करना है और इस डिटर्मिनेंट के अंदर यहाँ पे क्या करना है, इसको जीरो कर देना है ना। ये अब आप सॉल्व कर सकते हैं क्लास ट्वेल्थ वेक्टर्स। ओके, तो एट्थ पे आते हैं, ये पीएनसी का क्वेश्चन। पीएनसी के क्वेश्चन इस बार ज्यादा देखने को मिले मेरे को एज कंपेयर टू प्रोबेबिलिटी। तो पीएनसी का वेटेज अच्छा रहा इस बार, ऑलमोस्ट दो दो सवाल आए हैं हर शिफ्ट में। तो 15 प्लेयर्स हैं यहाँ पे, है ना, और प्रोबेबिलिटी तो यहाँ गलत लिखा हुआ है, प्रोबेबिलिटी है भी तो ऑप्शन उसके अकॉर्डिंग नहीं है। तो पीएनसी में आया, प्रोबेबिलिटी में मेमोरी बेस्ड। अगर आपने ये शिफ्ट दी है तो आप कमेंट्स में प्लीज बताओ कि सर ये पीएनसी में आया था, प्रोबेबिलिटी में आया था। तो कम से कम 13 प्लेयर्स को करेक्ट टी शर्ट पिक करना है। तो मतलब मान लो 15 प्लेयर्स हैं, उनके 15 शर्ट्स हैं, तो वो जाके उसको पिक करेंगे। तो ऐसा भी हो सकता है ना कोई गलत टी शर्ट पिक कर ले। तो आपको बताना है कि कम से कम 13 प्लेयर्स करेक्टली पिक करें, इसके कितने तरीके हैं। तो मान लो एक तो ये तरीका है कि 13 करेक्टली पिक करें, एक है 14 करेक्टली पिक करें, एक है 15 करेक्टली पिक करें। तो 13 अगर करेक्टली पिक करेंगे तो 15 सी 13 कोई भी करेक्टली पिक कर सकते हैं 13 जने। अब ए और बी दो जने बच गए और ये उनकी टी शर्ट्स है, तो अगर इनको अपनी खुद की टी शर्ट नहीं पहननी तो एक ही तरीका है, ए बी की टी शर्ट पहने, बी ए की टी शर्ट पहनेगा। तो ये 15 सी 13 तरीके हो गए, है ना। सारे ही करेक्टली पहन ले वो तो एक ही तरीका है, 15 सी 15। ये चीज कभी भी पॉसिबल नहीं है बेटा, ऐसा नहीं हो सकता ना कि 15 में से 14 जनों ने तो करेक्टली अपना टी शर्ट पहना है और एक जने ने इनकरेक्ट पहना है। अगर ए जाकर बी की टी शर्ट पहन लेगा तो ऑब्वियसली बी खुद की टी शर्ट नहीं पहन सकता। तो एक जना गलत टी शर्ट पहन ले ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है। यही दो केसेस है, इनको ऐड कर देंगे। तो मजेदार सवाल था, इजी है पर लॉजिक नहीं चमका तो गड़बड़ हो सकती है।
है ना। तो ये वही एप्पल्स वाला क्वेश्चन है जो मैंने कहा फिर से आऊँगा कि मेरे को दूसरे सोर्स में कुछ और मिला है, प्रोबेबिलिटी के फॉर्म में मिला है, जहाँ पे मीन और वेरिएंस निकालना है, और रैंडम वेरिएबल माना गया है नंबर ऑफ रॉटन एप्पल्स को। तो अगर आप चार एप्पल्स पिक करोगे, है ना, टोटल आपके पास दस एप्पल है, तो अगर आप यहाँ पर एप्पल्स देख रहे हो, है ना, तो यहाँ पर नंबर ऑफ रॉटन एप्पल्स और ये उनकी प्रोबेबिलिटी, तो क्योंकि तीन ही रॉटन एप्पल्स है तो चार में से जीरो रॉटन एप्पल हो सकती है, एक रॉटन एप्पल, दो रॉटन एप्पल या तीन रॉटन एप्पल, यही चीज पॉसिबल है। तो जीरो रॉटन एप्पल की प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि सारी अच्छी एप्पल्स आ जाएं टोटल टेन में से। वन रॉटन एप्पल का मतलब एक खराब एप्पल और तीन क्या आ जाए अच्छी एप्पल, है ना। दो रॉटन एप्पल मतलब तीन में से दो सड़ी हुई और बचे हुए सेवन में से दो सही अच्छी एप्पल्स, है ना। प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, और अगर यही आया मीन और वेरिएंस में तो प्रोबेबिलिटी में स्टैट्स मिक्स कर दिए, इसलिए थोड़ा सा टफ साइड चला गया। बट अगेन मैंने ये चीज जो है आपको समझा रखी है, मैंने स्टैटिस्टिक्स के अंदर और प्रोबेबिलिटी के लेक्चर्स के अंदर इसको बड़ा प्यार से, बड़े ही अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया है। तो मैंने रैंडम वेरिएबल का एक वीडियो निकाला था चैनल पे, प्लीज देखो, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। थ्री रॉटन एप्पल्स में सारी ही सड़ी हुई हुई, एक तब भी नॉर्मल होगी ऐसा। तो ये इन सब की प्रोबेबिलिटी है, इनको अभी के लिए मैं P one, P two, P three, P four मान रहा हूँ। कैलकुलेशन बेटा आपको करनी है। तो मीन का फॉर्मूला प्रोबेबिलिटी के अंदर मैंने रैंडम वेरिएबल लेक्चर में एक्सप्लेन किया था, P I into X I होता है, मतलब जो भी प्रोबेबिलिटी है इनटू रैंडम वेरिएबल इसकी वैल्यू। तो ये हो जाएगा zero into P one, one into P, zero into P one, है ना, या इसको पी जीरो मान लेते हैं, इसको पी वन मान लेते हैं, इसको पी टू मान लेते हैं, इसको पी थ्री मान लेते हैं, ठीक है। तो zero into P zero, one into P one, two into P two, three into P three, तो ये आपके पास है ना, ये मीन आ जाएगा, इसको म्यू भी लिखते हैं। और वेरिएंस का फॉर्मूला होता है P I into X I का होल स्क्वायर माइनस मीन का होल स्क्वायर। तो समेशन में P I into X I जैसे यहाँ किया, यहाँ zero one two three four नहीं आएगा, zero square one square two square three square आएगा। तो ये आपको खुद को कैलकुलेट करना है। आंसर मुझे प्लीज कमेंट्स में आप बताओगे आपका क्या आ रहा है, है ना। आपकी शिफ्ट में था तो आप बता सकते हो क्या ये क्वेश्चन सही है और कैसे कर सकते हैं, और डिटेल में जानना है तो प्लीज रैंडम वेरिएबल का वीडियो देखें। और आगे बढ़ते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। ओके, तो बाइनोमियल का एक और क्वेश्चन है, बाइनोमियल के दो सवाल, पी एंड सी के दो सवाल, डिफरेंशिएबिलिटी के फंक्शनल इक्वेशंस के दो सवाल, फंक्शंस के दो सवाल, तो बहुत रैंडमनेस है पेपर के अंदर। तो इजी क्वेश्चन है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, कर सकते हो। कोफिशिएंट निकालना है, पहले जनरल टर्म लिखोगे eleven C R alpha x की पावर आर, और minus one upon beta x की पावर में, सॉरी यहाँ इलेवन माइनस आर, यहाँ आर आ जाएगा। तो कोफिशिएंट वाला पार्ट अलग लिखोगे बेटा, है ना, तो ये कुछ आपके पास ऐसा आएगा, और एक्स वाला जो पावर में पार्ट है वो आप अलग से लिखोगे। तो एक बार आप इसको क्या कर दोगे, नाइन के बराबर और एक बार माइनस नाइन के बराबर कर देंगे, तो आर की वैल्यू और कोफिशिएंट्स आएंगे। तो पहले आप इसको कर दो नाइन के बराबर, तो नाइन के बराबर करोगे अगर आप तो यहाँ से आर की वैल्यू आई थिंक वन आ जाएगी, और माइनस नाइन के बराबर करोगे तो आर टेन आ जाएगा, है ना, माइनस नाइन करोगे तो आर टेन आ जाएगा। दोनों के कोफिशिएंट लेके बराबर करते हैं तो ये बन जाएगा इलेवन, है ना, सी वन, है ना, अल्फा की power eleven minus one minus one by beta की पावर में वन, और ये बराबर हो जाएगा इलेवन सी टेन अल्फा की पावर में eleven minus ten minus one by beta की पावर में टेन। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो, eleven C one eleven C ten हो जाएगा कैंसिल, और अल्फा की पावर जो नाइन है ये आई थिंक उधर अगर भेजेंगे तो माइनस बीटा की पावर नाइन या ऐसा कुछ आ जाएगा। तो ये सॉल्व करना है ना, वन अपॉन बीटा की पावर नाइन, और बताना क्या आता है, आंसर वन आ जाएगा। ठीक है, तो इजी क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, और ये वाला जो क्वेश्चन है अपने पास ये तो शायद रिपीट हो चुका है, अपन देख चुके हैं। और हाँ, इस पे मैं वापस आऊँगा एंड के अंदर, ये क्वेश्चन पे भी बात करते हैं। तो सर्कल पे टेंजेंट बनाए हैं आपने, दो पॉइंट दे रखे हैं ए और बी, है ना। तो जैसे ये सर्कल है आपका, तो इसमें कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट यूज होगा बेटा, है ना। तो यहाँ पर ए एक पॉइंट है, बी एक पॉइंट है, और दो पॉइंट दे रखे हैं, फोर कॉमा माइनस इलेवन है और दूसरा पॉइंट आपके पास आ रहा है एट कॉमा माइनस वन। ठीक है, ये तो ए बी है और यहाँ पर टेंजेंट बनाए हैं जो यहाँ पे मीट कर रहे हैं सी पे। अब ये बोल रहे हैं सी को रेडियस मानकर एक सर्कल बनाओ, सी को सेंटर मानकर एक सर्कल बनाओ जो ए बी को टच कर रहा है। तो बेटा सेंटर तो सी ही होगा, सी का कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं, और अगर ए बी टेंजेंट है तो अपन ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लेंगे ए बी से, वो रेडियस हो जाएगा। एक बार सेंटर आ गया, एक बार रेडियस आ गया, तो हलवा हो गया सवाल, सर्कल की इक्वेशन लिख सकते हैं। तो पहले ए बी की इक्वेशन निकाल लेते हैं टू पॉइंट फॉर्म से, है ना। तो four comma minus eleven, eight comma minus five है। सबसे पहले तो स्लोप निकाल लेंगे, तो स्लोप सिक्स बाय फोर आ जाएगा, y two minus y one upon x two minus x one. इसको y minus y one upon x minus x one से इक्वेट कर लेंगे, है ना। तो ये तो आ गया ए बी। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर ये कुछ ऐसा रिजल्ट दे देगा, एक तरफ ले जा सकते हैं, है ना। तो ये कुछ ऐसा माइनस टू वाई और माइनस में यहाँ पे आ जाएगा थर्टी फोर। ये ए बी की इक्वेशन आ गई। अब मान लो कि यहाँ पे टेंजेंट एच कॉमा के पे मीट कर रहे हैं जो सेंटर है, तो एच कॉमा के के लिए ये ए बी कॉर्ड इस सर्कल की कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है, जिसको आप टी बराबर जीरो से निकाल सकते हो। दो तरीके हैं, एक तो ए पर टेंजेंट लिख दो टी बराबर जीरो, बी पे टेंजेंट लिख दो टी बराबर जीरो, इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लो। दूसरा तरीका है कि एच कॉमा के को इंटरसेक्शन पॉइंट मानो, टी बराबर जीरो करो तो A B chord of contact हो जाएगी, जिसकी इक्वेशन आप ऑलरेडी निकाल चुके हो। तो कोफिशिएंट कंपेयर कर लेना यार, एच कॉमा के आ जाएंगे।
एक बार एच कोमा के आ गया तो इससे डिस्टेंस फॉर्मूला से डिस्टेंस निकाल सकते हो। तो सर्कल का क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेंदी है तो मैं इसको टफ की कैटेगरी में रेट कर रहा हूँ। बात समझ में आ रही है? तो टफ ही डाल देते हैं इसको, टफ। तो Coordinate geometry में कोनिक का क्वेश्चन सरप्राइजिंगली मेमोरी बेस में मुझे दिखा ही नहीं है और सर्कल स्ट्रेट लाइन दिखे, स्ट्रेंज वर्ल्ड। तो यहाँ पर अपन एच कोमा के से टी जीरो करते हैं तो ये आ जाएगा h x plus k y minus three by two x plus h plus five k plus y minus fifteen. Rearrange कर लेंगे बेटा, तो h minus three by two आ जाएगा एक्स के साथ, है ना, के प्लस फाइव आ जाएगा वाई के साथ और कांस्टेंट आ जाएगा five k minus three h by two minus fifteen. अब आपको कुछ भी नहीं करना है, मतलब ऑब्वियसली सॉल्व करना है, बट ऐसे डिफिकल्ट कुछ नहीं करना है आपको, बस ये रेशियो कंपेयर करना है कि यार ये h minus three by two के नीचे थ्री है, है ना, के प्लस फाइव के नीचे माइनस टू है, और ये जो हमारे पास कांस्टेंट आ रहा है five k minus three h by two minus fifteen, इसके नीचे माइनस थर्टी फोर है। एक बार इन दोनों को सॉल्व कर लो, एक बार इनको सॉल्व करके के और एच निकाल लो, फिर ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लेना इस लाइन से, क्योंकि ये टेंजेंट है तो रेडियस सेंटर आ गया। आंसर कमेंट्स में बताएंगे, थोड़ा सा टफ है, ठीक है, तो थोड़े लेंदी क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं इजी के अलावा। अच्छा, ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि एक डोमेन का क्वेश्चन पीछे गया था लॉग के अंदर, तो वैसा ही क्वेश्चन ये भी है, तो मैं श्योर नहीं हूँ कि ये वही है या दूसरा है, क्योंकि काफी सिमिलर लग रहे हैं। तो आप दो डोमेन के क्वेश्चन नहीं आ सकते, तो अगर आप में से किसी का 29 shift 1 था तो आप कमेंट्स में बता सकते हो कि सर ये वाला क्वेश्चन था या पुराना वाला, और इसका आंसर भी बताओगे आप, है ना। तो ये जीरो नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल टू जीरो, और ये लॉग के अंदर है तो this should be greater than zero, और base again greater than zero, base not equal to one, और नंबर ग्रेटर देन टू। तो ये था हमारा 29 shift 1। और ओवरऑल मैं इसको रेट कैसे करूंगा, तो मेरे हिसाब से ईजीएस्ट थी ट्वेंटी फोर्थ shift 1, ये ईजीएस्ट है, इससे ज़्यादा थी ट्वेंटी फोर्थ shift 2, फिर थी ट्वेंटी फिफ्थ shift 2, और ट्वेंटी फिफ्थ shift 1 एक्चुअली थोड़ी मॉडरेटली टफ रही है। तो ये वाली जो शिफ्ट है हमारे पास, इसको हम इन दोनों के बीच में रेट कर सकते हैं। 29 shift 1 थोड़ी सी लेंथी थी इसलिए। ओवरऑल 2022 से अभी तक पेपर आसान रहा है, 2021, 2020 जैसा थोड़ा बहुत बोल सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, तो आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो JEE की तैयारी कर रहे हैं, और लाइक करें, कमेंट करें, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी 29 shift 2 के साथ मिलते हैं और फिर 30 की शिफ्ट पे भी आएंगे, है ना। Thank you.